आप सभी को जय माता की। लोगों के मन में एक प्रश्न रहता है कि नवरात्र में जो नवदुर्गा की पूजा होती है उसको कैसे करें, क्या करें जिससे कि माँ हमारी प्रार्थना सुन ले। तो उसमें दो प्रकार से आप पूजा या उपासना कर सकते हैं। तो मैं आपको आज इस वीडियो में यही बताने की कोशिश करूंगा कि किस तरीके से आप नवरात्र में माँ के नौ स्वरूपों की पूजा करें, ध्यान करें। वो दो तरीके से आप कर सकते हैं। एक तो विधि विधान से, यदि आपको आता है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर आपको नहीं आता है तो आपको किसी योग्य ब्राह्मण से वो अनुष्ठान कराने चाहिए। और अगर आपको नहीं आता है तो माँ तो माँ है। अगर आप जय माता दी कहते हैं, जय माँ कहते हैं और माँ का कोई भी नाम लेते हैं तो वो माँ सब सुनती है और समझती है कि जिसकी जैसी समर्थ है माँ उसको उस हिसाब से सुन के, समझ के और सभी को फल देती हैं, सभी को आशीर्वाद देती हैं, सभी को स्नेह देती हैं। तो आपको ऐसा समझना चाहिए कि यदि आपको ज़्यादातर लोगों को, जो ज़्यादातर लोग हैं उनको विधि विधान नहीं आता, सभी सीधे और सरल स्वभाव के रहते हैं, तो उनकी तो ये कोशिश होती है कि हमें आ, क्या करें, कोई गलती ना हो जाए। तो उसमें कुछ मुख्य बातें हैं कि अभी जो नवरात्र आ रहे हैं ये चैत्र में, इनको चैत्र नवरात्र बोलते हैं, जो 22 मार्च से शुरू होंगे और 30 मार्च तक रहेंगे। तो नवरात्र की एक विशेषता क्या है कि ये नवरात्र चैत्र में क्यों शुरू होते हैं? तो चैत्र में ऐसा माना जाता है कि जिस दिन नवरात्र शुरू होते हैं उस दिन जो दिन और रात बराबर होते हैं, बिल्कुल बैलेंस होते हैं, और ये माना जाता है यहाँ से सभी नई चीज़ों की शुरुआत होती है। तो यदि हम माँ की पूजा उपासना करते हैं तो हम ये मान के चलते हैं कि हमारे जीवन में भी नई चीज़ों की शुरुआत होगी। जैसे गिनती कभी भी एक से शुरू की जा सकती है, ऐसी जीवन में कोई भी सुख समृद्धि के लिए, किसी भी कार्य के लिए हम एक शुरुआत कर सकते हैं। इसलिए जो चैत्र के नवरात्र हैं ये बहुत शुभ माने जाते हैं और किसी के भी जीवन में परेशानी दूर करने के लिए, सुख समृद्धि के लिए, व्यापार के लिए, शादी विवाह के लिए या अन्य किसी भी मनोकामना के लिए यदि हम माँ की पूजा करते हैं, उपासना करते हैं और नौ दिन तक लगातार करते हैं तो माँ हमारी प्रार्थना अवश्य सुनती है और पूर्ण करती है। इसमें दो तरीके से हम आ, माँ की उपासना कर सकते हैं। एक तो ज़्यादातर लोग जो है उत्तर भारत में नौ दुर्गा का या navratri का प्रचलन है, तो ज़्यादातर लोग इसमें घर में अखंड जोत जलाते हैं और अखंड जोत जला के जो है वो माँ का दिन में और रात को पूजा पाठ, आरती या जाप करते हैं। उसी में ज़्यादातर जो प्रचलन में है वो दुर्गा saptshati का पाठ करते हैं और दुर्गा saptshati के पाठ में कुछ लोग सिर्फ अर्गला स्तोत्र का पाठ करते हैं, कुछ सिद्ध कुंज का स्तोत्र का पाठ करते हैं, कुछ दुर्गा जी के बत्तीस नाम आ, का उच्चारण करते हैं। लेकिन इसमें कुछ मंत्र ऐसे हैं जो संस्कृत के हैं, जो हर आम आदमी नहीं ले पाता, तो वो क्या करे, उसके सामने समस्या होती है। और कई जो लोगों की जो भाषा ऐसी है कि वो उसका उच्चारण भी ठीक से नहीं कर पाते हैं, तो उसमें उसको ऐसा लगने लगता है कि मैं उच्चारण भी ठीक से नहीं कर पा रहा और मुझसे कोई गलती ना हो जाए, तो वो क्या करे। तो उसमें जो कोई भी पूजा उपासना है, एक तो वो भावना प्रधान है, और अगर किसी को कुछ भी नहीं आता तो जैसे मैं आपसे कोई बात कह रहा हूं, आप मां से अपने शब्दों में, अपनी भाषा में वो बात कह सकते हैं। जैसे प्रथम नवरात्र जो है वो माँ शैलपुत्री का है, तो आप कह सकते हैं माँ शैलपुत्री, बड़े साधारण शब्दों में कि मुझे कोई विधि विधान नहीं आता, मुझे कोई पूजा नहीं आती, मैंने बस तेरी एक जोत जलाई है कि माँ मेरी ये परेशानी है, मैं नौ दिन तक तेरे सामने बैठी हूँ और बैठा हूँ और मुझे कुछ नहीं आता, और मैया मैंने जोत जला दी, मैं तो तेरा तिलक कर देती हूँ, ये भोग लगा देती हूँ, बस इसको। तो ये जो पूजा है, उपासना, इसको बोलते हैं भोले भाव। भोले भाव मिले रघुराया, चतुराई ना चतुर्भुज पाया। ये कैसा कहा जाता है कि जो आदमी जितना सरल है, ऐसा नहीं है कि उसको कुछ नहीं आता तो भगवान या देवी देवता या माँ उसकी सुनेंगे नहीं, उसकी भी सुनते हैं। तो ये तो हुई एक साधारण प्रक्रिया कि जिसमें किसी से पूछने की, कोई बात करने की जरूरत नहीं है। लेकिन जो हमारी दुर्गा saptshati है, तो मार्कंडे जी ने जिस प्रकार से कहा इसमें आ, कवच, अर्गला स्तोत्र, कीलक, सिद्ध कुंज का स्तोत्र और दुर्गा जी के बत्तीस नाम, ये मुख्य हैं। आप दुर्गा जी के किसी भी रूप को पूजो, navratri में जो नौ स्वरूप हैं उसमें अलग अलग उनकी वेशभूषा है। किसी में वस्त्र लाल हैं, किसी में सफ़ेद हैं, किसी में पीले हैं, किसी में काले हैं। अलग अलग देवी के सौम्य और रुद्र रूप के अनुसार उन्होंने वस्त्र धारण कर रखे हैं और अपने अपने सौम्य या रुद्र रूप के अनुसार ही उन्होंने शस्त्र धारण कर रखे हैं। तो माँ के नवरात्र में हमें शुद्ध रहना चाहिए, नवरात्र का भोजन ग्रहण करना चाहिए और अपने विचार भी शुद्ध रखने चाहिए। इसमें सुबह से रात तक जिस प्रकार भी आप करना चाहें, सरल मंत्रों से या दुर्गा saptshati के मंत्र से या अपनी भावना से वैसे पूजा करें और अंत में सोने से पहले माँ से क्षमा अवश्य मांगें कि माँ, यदि आज की पूजा में, अर्चना में, किसी भी विधि विधान में हमसे कोई गलती हुई हो तो हमें क्षमा करें। जय माता की।
तस्मै वकाराय नमः।